मंडी में अधिकारी पर बेहुदा हरकते करने का रूप लगाने वाली सुलपूर जपोर पंसेयर की परदान रिंकू चंदेल पुलिस की कारवाई से संतुस्क नजर नहीं आ रहे ही रिंकू चंदेल ने फिर से एस्पी गुरुदेव शर्मा से मुलकात करके उने ग्या पंसौपा मामले की जाच किसी सोतंतर एजनसी से करवाने की मांग उठाई इस दोरान उनके साथ जीला महिला कांगरिस की परदान सुमू चौधरी और सुन्दरनेगर जीला की परदान माला महता भी मौजू देही अधिकारी पर बेहुदा हरकते करने का आरोब लगाने बाली सुलपूर जवोट पंचायत की परदान रिंकू चंदेल पुलिस की कारवाई से संतुस्ट निजर नहीं आ रही है रिंकू चंदेल ने फिर से स्पे गुर्देप शर्मा से मुलाकात करके उन्हें ग्यापन सौपा मामले की जांच किसी सुतंत्र एजंसी से करवाने की मांग उठाई इस दोरान उनके साथ जिला मेला कॉंग्रेस की परदान सुमन चोधरी और सुन्दर नगर जिला की परदान माला महता भी मुझू रही आपको बता दे कि रिंकू चंदेल ने सरकर घाट उकमंडल के एक अधिकारी पर बेहुदा हरकते करने का आरोप बीते 20 दिन पहले लगाया था इस अंदर में DC और SP को भी शिकायत सौंपी थी रिंकू चंदेल का आरोप था कि उक्त अधिकारी ने अपने कारेल में उसका हाथ पकड़ा और उसे काम करवाने के लिए अपने क्वार्टर में आने को कहा भी रिंकू का आब ये आरोप है कि पुलिस मामले की सही डंग से जांच नहीं कर रही है जो जांच अधिकारी इसके लिए नियुक्त किया गया है भे आरोपों की गंभीरता को ना देखते हुए उल चलूल सवाल पूछ कर जांच को उलजा रहे है रिंकू चंदेल ने आश सतंत्र एजनसी को दी जाए भेहिं उन्होंने चिताय कि अगर जल्थ ही मामले की सही डंग से जांच नहीं की गई तो फिर ये जीला मुख्याले पर अनशन पर बैट जाएंगी भेहिं एसपी गुलदेब शर्मा ने शिकायत करता रिंकू चंदेल को भरोसा दिलाय कि मामले की सही डंग से जांच की जा रही है और इसकी प्रक्रिय जारी है कि आप कहां बैठे हुए थे कौन से डंग के कपड़े डाले हुए थे जब एक महला इतनी बड़ी बात बोल रही है कि मेरे साथ इस तना की हरकत हुई मुझे हाथ लगाया मुझे चुआ मेरे उपर हाथ रखा तो उस चीज को सुनने की बजाए वो लोग आस पास जो और लोग हैं महलाएं हैं उन से जाकर पूछ रहे हैं कि क्या उनके साथ इस तरह की हरकत हुई मैं चाहते हूँ प्रशाशन जो निस्पक्ष काम करें किसी राजदिंतिक धवाब में आकर काम ना करें और इस मामले की इंक्वारी अगर किसी इंडिपेंडेंट एजंसी से करवा की जाए तो मेरे ख्याल से ज्यादा बेटर रिजाल्टर नहीं सकते हैं